Hi everyone, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बहुत दिनों बाद एक मज़ेदार रेसिपी जो बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से, बहुत ही हेल्दी तरीके से आप लोग घर पर बना सकते हैं। आज मैं बनाऊंगी कद्दू के साथ egg curry जो बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, रेसिपी को शुरू करते हैं। kaddu egg curry बनाने के लिए मैंने एक कच्चा कद्दू लिए है, ज़्यादा कच्चा या पका नहीं है। इसे छोटा सा स्मॉल कद्दू के साथ आप लोग anda curry बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत ही हेल्दी होती है फ्रेंड्स।
কতবার করবে না।
और देखिए फ्रेंड्स, काटते वक्त एक मच्छर यहाँ पर गिर गए थे तो हमने साफ़ करके इसे मेरे सिस्टर काट के देंगे अभी। इस तरह से कच्चा कद्दू के छिलके के साथ भी आप लोग बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी और हेल्दी होती है, बहुत ही टेस्टी लगती है मुझे ये रेसिपी। तो मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। और बहुत ही बारिश हो रही है फ्रेंड्स, मैं क्या बताऊँ, आज का मौसम में मुझे खाने का बहुत ही मन कर रहा था तो मैं आज बनाऊँगी। और एक पैन में मैंने अंडा बॉईल करने के लिए रख दिए हैं और इस तरह से सिस्टर कद्दू काट करके दे रही है मुझे। वे सारे साफ़ करके ठंडे पानी से धो लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, 3 अंडा लिए हैं। अभी अच्छी तरह से छिलके निकाल लेंगे, ठंडा कर लिए हैं पहले बॉईल करके। ये भी अंडे छिलके सिस्टर और मैं छिलके साफ़ करूँगी अभी। और देखिए कढ़ाई में दे दी है सरसों का तेल और 2 अंडा दे दी है फ्रेंड्स। एक अंडा टूट गई थी तो मैं बाद में दे दूँगी। और इस तरह से हल्का फ्राई करके इसमें बनाऊँगी आज। ये देखिए फ्रेंड्स, अंडा मैंने फ्राई कर लिए है और जो टूटा हुआ अंडा है वो भी लास्ट में फ्राई करेंगे। और उसके बाद इसी कढ़ाई में मैंने प्याज और थोड़ी सी ज़ीरा दे दिए है। अभी सारे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। आज फर्स्ट टाइम मैं हरी मिर्च के बिना बना रही हूँ करी, जो बहुत ही अच्छी भी लगती है, लेकिन मुझे हरी मिर्च पसंद है इसीलिए मैं हर सब्ज़ी में देती हूँ। आज मेरे पास नहीं थे तो और मैंने नहीं दिए हैं फ्रेंड्स। और इसमें कद्दू दे दिए हैं फ्राई करने के बाद अनियन, उसमें नमक, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर दे दिए हैं और थोड़ी सी गरम मसाला मतलब जीरा और थोड़ी सी इलायची पाउडर दे दिए हैं। और सारे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम इस तरह से 4 से 5 मिनट तक भुनेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, 4 से 5 मिनट तक अच्छी तरह से मैंने भून लिए हैं। थोड़ी सी सॉफ्ट हो चुकी है। देखिए कलर भी धीरे धीरे से चेंज हो रही है, आप लोग देखकर ही बोल सकती हैं। इसमें भी थोड़ी सी जीरा और इलायची पाउडर दे देंगे। सॉरी फ्रेंड्स, पहले मैंने जो दिए थे और थोड़ी सी गरम मसाला था, मैंने बोलते वक्त उल्टा बोल दिए थे। और देखिए सारे मैंने 4 से 5 मिनट तक अच्छी तरह से भुने हैं, मसाला के साथ सॉफ्ट हो चुकी है। इसमें भी पानी दे देंगे।
Hai চামচ বাইরে গো।
देखिए फ्रेंड्स, पानी दे दी है, ज़्यादा नहीं दूंगी क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट कद्दू है, स्मॉल सा कद्दू था और मैंने पहले से 4 से 5 मिनट तक अच्छी तरह से भुने हैं, सॉफ्ट हो चुकी है और इतना ही पानी काफ़ी है। अभी ढक्कन देखिए फ्लेम हाई में रखकर इसे पकाना है 8 से 9 मिनट तक फ्लेम हाई में रखकर। देखिए फ्रेंड्स, करी में बॉयल आ चुकी है और भी थोड़ी सी ग्रेवी कम करूँगी क्योंकि एग के साथ ज़्यादा ग्रेवी मुझे पसंद नहीं है, इसीलिए। और अंडे भी सारा मैंने जब फ्राई करके रखे थे वो भी इसमें काट के इस तरह से रख दिए हैं। आप लोग ऐसे भी बना सकते हैं, लेकिन इस तरह से काट के बनाने से बहुत ही अच्छी लगता है। देखिए फ्रेंड्स, एक अंडा जो टूट गए थे वो भी फ्राई करके दे दिए हैं और इसमें से बहुत ही बढ़िया खुशबू निकल रही है। मैं क्या बताऊँ फ्रेंड्स, आप लोग लास्ट में जब देखेंगे तो आप लोग बोलेंगे कि ये बहुत ही स्वादिष्ट बनी थी सच में। देखिए फ्रेंड्स, लगभग हो चुकी है। देखिए फ्रेंड्स, फाइनली kaddu egg curry हमारी हो चुकी है। फ्लेम लो टू मीडियम करके मैंने पकाया है। देखिए थोड़ी सी दरदरा हो चुकी है, ज़्यादा पतला या ज़्यादा दरदरा नहीं करूँगी। और इसे फ्लेम ऑफ कर दूँगी क्योंकि ये थोड़ी सी ठंडा होने के बाद ऐसी भी गाढ़ा हो जाएंगे, इसीलिए इतना ही ग्रेवी रखूँगी और थोड़ी सी ठंडा करके आप लोगों से मिलती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, वाह, देखिए फ्रेंड्स माशाल्लाह कितनी अच्छी बनी है हमारी एक कद्दू करी, जो बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से घर के मसाला से मैंने बना के आप लोगों को दिखाया है। आप लोग देखकर ही बोल सकती है कितनी स्वादिष्ट बनी है। आप लोग इसे गर्मा गर्म रोटी या गर्मा गर्म राइस के साथ ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। मैं तो आज राइस के साथ खाऊंगी, मुझे बहुत ही पसंद है इसीलिए। देखिए एक बोल में मैंने इस तरह से रख दी है, थोड़ी सी ठंडा करके।
आप लोग अगर जब तक इसे बना के नहीं खाएंगे तो आप लोग पता नहीं चलेगा कि इतनी स्वादिष्ट बनी थी फ्रेंड्स। आप लोग इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना फ्रेंड्स आज की ये कच्चा कद्दू के साथ egg curry कैसी बनी है। अभी एक थाली में मैं राइस लूँगी, राइस के साथ सर्व करके आप लोगों को दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने राइस लिए हैं, अभी खा के बोलूँगी बहुत ही टेस्टी बनी थी फ्रेंड्स। आप लोग इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप लोग तो चिकन फिश बहुत तरीके से खाए होंगे या egg curry भी, आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank you.